महा भारत से क्या सीख मिलती है? आईए आज हम जानते हैं कि महा भारत से हमें क्या कुछ सीखने को मिलता है महा भारत एक महान ग्रंथ है जो हमें जीवन के सभी रूपों की जलक दिखाता है ये ग्रंथ परिवार, समाज, राज, धर्म और नीती से जुड़ा पाठ पढ़ाता है और वरत्मान समय में भी जीवन को सही तरीके से जीने और सही नीड़ाए लेने में ये ग्रंथ सहायखो सकता है इसके लिए जरूरी है कि हम इस ग्रंथ से कुछ जरूरी सीख लें ताकि हमारा जीवन सरल और सुगम बन सके ऐसे में आज महाभारत से कुछ खास सीख लेते हैं तो चलिए जानते हैं महाभारत से मिलने वाली सीख के बारे में पहली बात अपनी संगत पर ध्यान दे महाभारत में दुरियोधन को उसके मामा सकुनी की गलत संगत मिली जिसने उसका पतन कर दिया ऐसे ही जीवन में अगर आपकी संगत सही होगी तो आपका जीवन सुधर जाएगा और अगर आप बुरी संगत का चुनाव करेंगे तो दु स्रीकृष्ण की रणीती ने ही पांडों को महाभारत युद्ध में जीत दिलाई थी, क्योंकि उनके पास एक असपठ रणीती थी, इसी प्रकार जीवन में किसी भी लच्छ को पाने के लिए सही रणीती का होना जरूरी है, जिसके आभाव में जीवन अंधकार में हो सकता है तीसरी बात, सोच समझ कर बोलना चाहिए, महाभारत युद्ध में द्रोपदी द्वारा कहा गया ये कधन, अंधे का पुत्र अंधा, महाभारत के युद्ध का एक प्रमुक कारण बना, और इसके बाद परिवार, समाज और राष्ट का पतन होता चला गया, इसलिए ये ज खेल में पांडों को अपना सब कुछ गवाना पड़ा, यहां तक कि उन्होंने अपनी पतनी द्रोपदी को भी दाओं पर लगा कर सारी मर्यादब भंग कर दी, इसलिए ये जरूरी है कि इस तरह के सौख रखें ही ना जाए, जो आज नहीं तो कल बेक्त को बरबात करने व चाहें, महाभारत में पांडों ने अपने मित्र स्रीकृष्ण की हर बात पर अमल किया और विजय हुए, जबकि दुरियोधन ने कर को सिर्फ एक युद्धा समझा और उसके उचित प्रस्तावों को ठुकरा कर अपने मृत्य के नजदीक पहुँच गया, छठवी बात, अ अतिभावुकता से बचना ज़रूरी है, सात्मी बात, लच्छ भेदने के लिए एकलब बेबनो, अगर आप अपने जीवन में लच्छ भेदना चाते हैं तो एकलब जैसा जजबा रखना होगा, एकलब की मेहनत और लगन ने उन्हें अरजुन से भी महान धनुरदर बना दिया था, क्योंकि एकलब ने मारगों में आने वाली किसी भी मुश्किल के आगे जुकना नहीं स्विकारा, आठवी बात, हर गलती की माफी नहीं होती, महा भारत में युधिष्टिर दंड की बजाय माफी के पच्छ धर थे, लेकिन उनके इस द्रिष्ट कोर ने उन्हें बहुत बार आहत किया, यहां तक कि भीस पितामा ने उन्हें उपदेश दिया की राजधर में डंड की जरूरत हमेशा होती है, डंड ना देना सबसे बड़ा अपराध होता है, इसी तरह हमारे जीवन में भी अच्छमे गलतियां की माफी देना बहुत बड़ी भूल सावि और महाभारत से सीख लेते हुए अपने जीवन को बहतर बनाने के लिए प्रेरित भी कर पाई होगी, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं कुछ और ऐसे ही जानकारियों के साथ, और हाँ अगर आप मारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर और बिल आइकन को भी दबा दें, वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें